Al-Kabir Orchard एक जाने माने नाम Al-Kabir Developers का एक नया प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ है near to Lahore smart city and S A garden, उसकी बिल्कुल ऑपोजिट में जी टी रोड पे। आया कि यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, आया कि यहाँ की प्राइसेस इंक्रीज़ हो रही हैं, इस टाइम पे किस प्राइसेस पे हैं या मार्केट में क्या स्कैम चल रहा है, इसकी सारी डिटेल्स के लिए आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम viewers, this is Mehrunissa Syed from the platform of Titanium Group. जैसे कि व्यूअर्स, टाइटेनियम ग्रुप के प्लेटफॉर्म से आपको डिफरेंट प्रोजेक्ट्स की अपडेट्स इन्फॉर्मेशन आती हैं, प्रोवाइड की जाती हैं, आप डेली बेसिस पे उनको देखते हैं और डेली बेसिस की अपडेट्स आपको मिलती रहती हैं। आज के इस टॉपिक में मेरा जो टॉपिक है ये न्यू अपडेट है एक न्यू सोसाइटी के हवाले से जो कि Al Kabir Orchard है। Al Kabir Orchard Al Kabir developers का ही प्रोजेक्ट है, जिनके लाहौर में देखा जाए तो इस टाइम पे तीन जो सोसाइटीज़ हैं, प्रोजेक्ट्स हैं जो सक्सेसफुली रन कर रहे हैं। जिनमें सबसे पहले मैं आपको बताऊं तो Al Kabir Town है इटसेल्फ, जिसमें डिफरेंट ब्लॉक्स हैं। इसके अलावा जो है इसमें किंग्स टाउन है, उसके अलावा यहाँ पे मरियम टाउन है। इन तीन सोसाइटीज़ के बाद इन्होंने एक न्यू प्रोजेक्ट लॉन्च किया है बिल्कुल opposite to Lahore smart city, opposite to S A garden, Al Kabir Orchard के हवाले से। ये मेन जी टी रोड पे वाक़ है। अगर हम बात करें तो ये इस टाइम पे सोसाइटी प्री लॉन्चिंग प्राइसेस पे हैं और सूनर इसकी जो लॉन्च होने जा रही है इन अगस्त एक्सपेक्टेडली। अभी इसमें सिर्फ तीन मरला की कैटेगरी मौजूद है जिसकी बहुत ही रीज़नेबल प्राइसेस हैं। अगर देखा जाए तो इनकी जो बुकिंग है वो दो लाख से है और जो माहाना किस्त है वो एटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ यानी कि आठ हज़ार पाँच सौ है। ये सोसाइटी हर उस तबके के लिए भी, ये सोसाइटी हर तरह के इन्वेस्टर्स के लिए या पर्सनल रेजिडेंशियल बाइंग करना चाह रहे हैं जो हज़रात, उनके लिए भी बहुत मुफीद है, क्योंकि ये एक तो है लॉन्ग टर्म प्लान, दूसरी चीज़ यहाँ पे आसान अक़सात की वजह से हर तरह का बंदा यहाँ पे बाइंग कर सकता है, चाहे वो एक सैलरी जिसकी बिल्कुल एक with in forty fifty thousand है वो भी इस अपॉर्चुनिटी को अवेल कर सकता है। फ्यूचर में अपने बच्चों के लिए भी बाइंग कर सकते हैं या फिर एक एज अ इन्वेस्टमेंट भी यहाँ पे बाइंग कर सकते हैं। जैसा कि आपको मैंने इसकी सराउंडिंग बताया, इस टाइम पे भी जिन लोगों ने वहाँ पे lahore smart city में या ऐसे गार्डन में इन्वेस्टमेंट की हुई है तो उनकी प्राइसेस ऑलरेडी जो है इस टाइम पे बहुत ज़्यादा हाई हो चुकी हैं। तो ये सोसाइटी भी इन फ्यूचर जो है काफ़ी ज़्यादा बूस्ट करेगी as in in terms of profit. अगर हम इसकी पिछली सोसाइटीज़ की बात करें तो Al Kabir Town में भी एक जब तीन मरले का प्लॉट आया था that was about fifteen lakhs और आज उस प्लॉट की कीमत जो है तीस से पैंतीस लाख हो चुकी हुई है और शायद इससे ज़्यादा भी डिपेंडिंग ऑन कि आपकी लोकेशन क्या है। इसी तरीके से जो इसका अलकबीर का जो किंग्स टाउन है इसमें भी इस टाइम पे इसके ब्लॉक में तकरीबन आठ दस लाख से लेके बारह तेरह लाख तक आपको ओन मिल रहा है तीन मरले की कैटेगरी पे, पाँच मरले की कैटेगरी में। इसीलिए अब जो न्यू डेवलपर्स हैं या जो न्यू प्रोजेक्ट्स बना रहे हैं वो लाहौर से बाहर बाहर साइड पे लाइक ठोकर से आगे या जी टी रोड पे इस तरह की जो सोसाइटी जो हैं वहाँ पे कट की जा रही हैं। लाहौर एक्सपैंड हो रहा है। विद इन लाहौर इस बजट में आपको सोसाइटी नहीं मिलने वाली है। अगर हम al-noor orchard अगर हम Al-Kabir Orchard की बात करें तो तीन मरले का प्लॉट इस टाइम पे जो है आपको साढ़े दस लाख में मिल जाता है, जिसकी डाउन पेमेंट सिर्फ दो लाख है। तो ये एक अच्छा प्रोजेक्ट है, एक अच्छा प्लान है। और ये प्लान की अगर बात की जाए तो ये तीन साल का प्लान है, जिसकी अगर आप छः महीने की बात करें तो उसमें सिर्फ आपको पच्चीस हज़ार रुपया जो आफ्टर एवरी सिक्स मंथ्स वाली जो प्राइस होती है सिर्फ पच्चीस हज़ार। एक और चीज़, अगर हम अब इस टाइम पे बात करें, मार्केट में एक स्कैम आया था कि अल ऑर्चर्ड जो जैसे कि अभी मार्केट में एक छोटे से जैसे कि भी आजकल एक मार्केट में जैसा कि आज की डेट में एक मार्केट में बहुत स्कैम चल रहा था कि जो Al-Kabir Orchard है इसकी बुकिंग कैंसिलेशन हो रही है। ऐसा कुछ भी नहीं है, इनकी बुकिंग कैंसिलेशन नहीं हो रही, इनकी बुकिंग इस उसी प्राइसेस पे हो रही है। इन फ्यूचर अगस्त एक्सपेक्टेडली इसकी प्राइसेस इंक्रीज हो रही है और हो सकता है नियर फ्यूचर उन्होंने पाँच मिनट की कटिंग भी लॉन्च करनी है। मज़ीद इन्फॉर्मेशन के लिए आप मुझसे मेरे नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। हम सिर्फ एक सोसाइटी में नहीं बल्कि more than two hundred societies में इस टाइम पे डील कर रहे हैं। आ, किसी भी सोसाइटी के हवाले से आपने इंफॉर्मेशन लेनी हो, कमर्शियल प्रोजेक्ट हो या रेजिडेंशियल प्रोजेक्ट हो, आप मुझसे मेरे नीचे दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यही नंबर मेरा व्हाट्सएप पे भी अवेलेबल है for the overseas client and for the imo clients as well. अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। Mehrunissa Syed is signing off. अल्लाह हाफ़िज़।